मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से ख़णा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं अपने घर में बहुत अच्छी दवा है धनिया पत्ता थाइराइट की कोई भी बीमारी में सबसे अच्छी दवा धनिया पत्ता धनिया पत्ते को चट्णी बनाओ गरम पानी में मिला के पिए थाइराइट की 40-40 सान पुरानी बीमारी 25-30 दिन में ठीक कर देता धनिया पत्ता थाइराइट जिनको थाइराइट की तकलीफ है सबको आप बताओ धनिया पत्ते की चट्णी गरम पानी में पिए चट्णी कैसे बनाना पीस लो पत्थर पे मिक्सी में पीस लो उसमें नमक विर्च कुछ नहीं डालना धनिया पत्ता से हाँ और एक चम्मच चट्णी आदा गिलास पानी दो चम्मच चट्णी एक गिलास पानी इतना ही रोज पीलो सुबह खाली पेट थाइराइट की सारी बीमारी हाइपर थाइराइडिसम हाइपो थाइराइडिसम और थाइराइड से होने वाला मोटा पा ये सब मिटा देता धनिया पत्त, ऐसे ही पुदीने का पत्त है, पुदीने के पत्ते की चट्नी तवचा के किसी भी रोग में लगाओ, जैसे खाज है, खुजली है, दाद है, सुराइसिस है, इचियोसिस है, एक्जीमा है, सब में पुदीने के पत्ते की चट्नी लगाओ, सब बीमारी मिटा दे बड़े से बड़ा जले का दाग कुदीने के पत्ते की चटनी से मिट जाता अद्बुत है यह ऐसे ही अपने घर में नीम का पत्ता नीम का पत्ता मनें मीठा नीम मीठा नीम हम समझते हैं कड़ी पत्ता है जिसको कहते हैं ये कड़ी पत्ता बहुत अद्बूत है वाद के और कफ के सभी रोगों के लिए बीपी बढ़ गया कड़ी पत्ते की चट्नी बनाओ कड़ी पत्ता आप जानते हो गुनगुने पानी में पीओ बीपी एक दम नॉर्मल कर देता है कड़ी पत्ता मीठा नीम कड़ी पत्ता जो सब्जी में डालते हैं हम बीपी हाई है तो classical करता लोह है तो order mental करता ख़ून अगर गाड़ा हो गया कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया पत्ला कर देता है चाज में कड़ी पत्त मिलाके पीते रहे हैंता मैं नई बात नहीं कह रहा हूँ, मैं सब वही कह रहा हूँ जो हजारों साल से अपने घर में होके आई बस हमारे ध्यान में नहीं है क्योंकि हम डॉक्टर के चक्कर में भसे तो मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ बीमारी से नहीं डॉक्टर से बचो बीमारी से नहीं दवाओं से बचो वीमारी से नहीं ओपरेशन आदी से बचो और ये घर में जो दवाएं हैं इनका उपीवपी जल्दी जादा से जादा घरों में ये बात अगर पहुँच जाए तो लाख करोण रुपए साथ लाख करोण रुपए देश का बचे ये है मेरी भावना तो आप इस भावना का सम्मान करें और अपने जीवन को थोड़ा विवस्थित करें दोस्तो सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक, कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंडरोड एप डाउनलोड करना ना भूलें